नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। आप ये जानते हैं कि हमारा एमसीक्यू प्रैक्टिस सीरीज का प्रोग्राम है, जहां पर हम एमसीक्यूज के माध्यम से, क्वेश्चंस के माध्यम से जो भी इंपॉर्टेंट सवाल हैं उन पर चर्चा करने की कोशिश करते हैं, ताकि यदि आपके प्रश्न पत्र में उसको लेकर के कोई भी सवाल आता है तो उस सवाल को सॉल्व करने में आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज की जो हमारी वीडियो है वो आपका इकोनॉमिक्स के सवालों पर आधारित है, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस पर बेस्ड है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल है कि वह स्थिति जहां वास्तविक जीडीपी का संतुलन स्तर संभावित जीडीपी से कम हो जाता है, इसको क्या कहा जाता है, वो क्या कहलाती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मंदी का अंतर, ऑप्शन बी मुद्रास्फीति का अंतर, ऑप्शन सी मांग पक्ष मुद्रास्फीति, ऑप्शन डी आपूर्ति पक्ष मुद्रास्फीति। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन ए, यानी कि जब आपके देश में वास्तविक जीडीपी का संतुलन स्तर जो है संभावित जीडीपी से कम हो जाता है तो इसको आप कहते हैं मांग का अंतर। अब यहां पर सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि मंदी का अंतर क्या है। तो यहां पर आपको वास्तविक जीडीपी और संभावित जीडीपी के डिफरेंस को आपको सबसे पहले समझना होगा। तो मंदी का अंतर कब आता है वो हमने पहले ही देख लिया कि ये तब होता है जब किसी देश की वास्तविक जीडीपी का पूर्ण रोजगार पर उसकी जो पूर्ण रोजगार पर उसकी स्थिति है उससे कम हो जाता है। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट टर्म आपके सामने निकल करके आते हैं। पहला है आपका वास्तविक जीडीपी, यानी कि आपके देश में कुल कितना उत्पादन हो रहा है उसको आप कहते हैं आपके देश की रियल जीडीपी या फिर वास्तविक जीडीपी। और एक जीडीपी होते हैं आपकी पोटेंशियल जीडीपी, या जिसको आप कह सकते हैं वो जीडीपी जब आप अपने संसाधनों का, आपके जो रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज का पूर्ण इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो पूर्ण इस्तेमाल करने के बाद आप जो है कितना उत्पादन कर पाते हैं वो हो गया आपकी पोटेंशियल जीडीपी, यानी कि संभावित जीडीपी जिसे आप कह सकते हैं। तो बेसिकली मान लीजिए कि आपके आपके देश जो है, आपकी जो जीडीपी है, आपकी जो इकोनॉमी है, उसमें जितने भी रिसोर्सेज मौजूद हैं उन रिसोर्सेज के माध्यम से आप सौ वस्तुओं का उत्पादन कर सकते हैं। तो ये सौ क्या हुआ, ये हो गया आपका संभावित जीडीपी, यानी कि आपकी जो ये है आप सब समग्र संसाधनों का अगर इस्तेमाल करें तो सौ चीजों का उत्पादन कर सकते हैं। लेकिन अब होता क्या है, अब यहाँ पर बेसिकली अब यहाँ पर दूसरा टर्म आता है आपका रियल जीडीपी। तो रियल जीडीपी में क्या है, आप कितना उत्पादन कर पा रहे हैं, यानी मान लीजिए आप केवल सत्तर ही उत्पादन कर पा रहे हैं, तो ये क्या हो गया, ये आपकी रियल जीडीपी हुई। और दोनों के डिफरेंस को क्या कहा जाएगा, दोनों के डिफरेंस को कहा जाएगा मंदी का अंतर। तो ये हमने मंदी के अंतर की बात की कि मंदी का अंतर क्या होता है, हमने उसको समझा। इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट शब्द यहाँ पर और मौजूद थे। इसमें पहला शब्द है आपूर्ति पक्ष मुद्रास्फीति और दूसरा है डिमांड पक्ष मुद्रास्फीति। तो यानी कि बेसिकली आपूर्ति पक्ष मुद्रास्फीति तब उत्पन्न होती है जब किसी वस्तु की लागत में जो, जब किसी की किसी वस्तु के मूल्य में वृद्धि होती है उसकी आपूर्ति की वजह से, यानी कि जब किसी वस्तु की आपूर्ति कम हो जाती है तो उसकी प्राइस जो है वो बढ़ जाता है। तो सिंपल सा आपका जो है सप्लाई का रूल है। सप्लाई का रूल क्या कहता है, सप्लाई का रूल कहता है कि जब किसी चीज की जो किसी जो आपका प्रोडक्ट है जब उस प्रोडक्ट की सप्लाई बढ़ती है तो उसका प्राइस क्या होता है, उसका प्राइस कम हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ जब किसी प्रोडक्ट की सप्लाई कम होती है तो उसका प्राइस क्या होता है, उसका प्राइस बढ़ जाता है। तो अगर किसी चीज की आपूर्ति कम होती है और उसका सप्लाई, उसकी प्राइस बढ़ती है तो इसको क्या कहेंगे आप, इसको आप बेसिकली कहेंगे आपूर्ति पक्ष मुद्रास्फीति। तो ये तो हुआ आपका आपूर्ति का सिद्धांत यानी कि सप्लाई का सिद्धांत। एक सिद्धांत होता है आपका डिमांड प्रिंसिपल। डिमांड प्रिंसिपल क्या कहता है? डिमांड प्रिंसिपल आपसे कहता है कि जब किसी वस्तु की जो है डिमांड बढ़ती है तो उसका प्राइस क्या होता है, उसका प्राइस भी बढ़ जाता है। वहीं दूसरी तरफ जब किसी वस्तु की जो है डिमांड कम होती है तो उसका प्राइस क्या होता है, वो भी कम हो जाता है। तो आप इन दोनों के बेस पे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? आप कह सकते हैं कि किसी वस्तु की डिमांड और उसके प्राइस में आपको पॉजिटिव रिलेशन देखने को मिलता है, यानी कि डिमांड बढ़ने के साथ आपका प्राइस भी बढ़ता है। तो यहाँ पर कौन सा रिलेशन हुआ? यहाँ पर हुआ आपका पॉजिटिव रिलेशन। वहीं दूसरी तरफ अगर आप बात करते हैं किसी वस्तु के प्राइस और उसकी सप्लाई में, तो वहां पर आपको कौन सा रिलेशन मिलेगा? वहां मिलेगा आपको नेगेटिव रिलेशन, क्योंकि जब आपकी आपूर्ति बढ़ेगी, सप्लाई बढ़ेगी तो प्राइस क्या होगा? प्राइस कम हो जाएगा। और जब सप्लाई कम होगी तो प्राइस क्या होगा? प्राइस बढ़ जाएगा। तो इसको कहते हैं आप डिमांड और सप्लाई का रूल। इस तरह से आपका विकल्प ए यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अपने अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारे कथन है, कृषि क्षेत्र में अल्पकालिक ऋण वितरण के मामले में जिला केंद्रीय सहकारी समितियां अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की तुलना में अधिक ऋण प्रदान करते हैं। डीसीसीबी का सबसे महत्वपूर्ण कार्य प्राथमिक कृषि ऋण समितियों को धन उपलब्ध कराना है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा से सही है या फिर है? हमारे विकल्प हैं ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि केवल दो कथन जो है वो सही है और तो जो पहला कथन है वो यहाँ पर गलत है। एक बार इस पर बात करते हैं कि गलत क्यों है। तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट शब्द निकल करके आता है वो है आपका सहकारी बैंक, जो है सहकारी बैंक। सहकारी बैंक कौन से होते हैं? वो बैंक जो कि आपका सहकारिता के आधार पर, कॉपरेशन के आधार पर स्थापित किए जाते हैं और सामान्य बैंकिंग व्यवसाय का जो है का काम करते हैं। अब ग्रामीण भारत में आपका जो सहकारी बैंक है उनके तीन स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे। टीयर वन पर आपको मिलेगा, इसमें बेसिकली आपका जो है राज्य स्तर पर जो केंद्रीय सहकारी बैंक काम करते हैं उनको शामिल किया जाता है। इसके अलावा टीयर टू में अगर आप देखें तो इसमें जिला स्तर पर जो केंद्रीय सहकारी बैंक काम करते हैं उनको शामिल किया जाता है। और टीयर थ्री में बेसिकली इसमें बेसिकली आपका जो प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं उनको शामिल किया जाता है। अब अगर आप आरबीआई की एक रिपोर्ट की मानेंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट को देखेंगे तो रिपोर्ट बेसिकली आपका ये बताती है कि 2016-17 में जो आपके शेड्यूल्ड बैंक थे, जो कमर्शियल शेड्यूल्ड बैंक थे, उन्होंने कृषि और संबद्ध ऋण में प्रमुख हिस्सेदारी अदा की थी। यानी कि भारत में जो आपके शेड्यूल्ड बैंक हैं उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर में तकरीबन 78 से 80% का ऋण प्रदान किया था। जबकि अगर आप बात करें सहकारी बैंकों की तो उनकी हिस्सेदारी तकरीबन आपका 15 से 16% के आसपास थी और इसमें तीनों सहकारी बैंक शामिल हैं। इसके अलावा अगर आप आर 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 बीज की बात करें, रूरल बैंक्स की बात करें, रूरल रीजनल बैंक्स की बात करें, तो इनकी हिस्सेदारी मात्र 5% के आसपास थी। तो इस तरह से आपका पहला कथन जो है वो गलत हो जाता है। दूसरे कथन की अगर आप बात करें तो जिला केंद्रीय सहकारी समितियों का जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वो जिले में जो संबद्ध प्राथमिक सहकारी समितियां हैं और जो प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं उनको फाइनेंशियल सहायता प्रदान करना है। तो इस तरह से आपका कथन दो जो है वो बिल्कुल सही हो जाता है। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में एक वाणिज्यिक बैंक की संपत्ति में शामिल नहीं होता है। तो नहीं शब्द ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं शब्द पर आपको गौर करना है जब भी आप सवाल देखें। सबसे पहले इस तरह के सवालों में आपको ढूंढना है कि क्या वहां पर नहीं तो नहीं लिखा हुआ है। अगर नहीं लिखा हुआ है तो फिर आपका नजरिया सवाल को देखने का बदल जाएगा। ऑप्शंस पर बात करते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए अग्रिम, ऑप्शन बी जमा, ऑप्शन सी निवेश या फिर ऑप्शन डी कॉल और अल्प सूचना पर पैसा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि डिपॉजिट को आप किसी भी कमर्शियल बैंक की संपत्ति के तौर पर शामिल नहीं करते हैं, क्योंकि डिपॉजिट किसी बैंक की लायबिलिटी होती है। इसको आपको याद रखना है। डिपॉजिट क्या है? किसी बैंक की लायबिलिटी है। तो अगर किसी वाणिज्यिक बैंक की संपत्ति की बात करें उसमें क्या क्या शामिल होता है, तो उसमें बैंक के पास जो कैश मौजूद है, कैश इन हैंड जिसे आप कहते हैं वो शामिल होता है, जो बैंक की इन्वेस्टमेंट है वो शामिल होती है, जो बैंक का कॉल और अल्प सूचना कॉल मनी है वो शामिल होता है। कॉल मनी की बात करें इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि बेसिकली आपका जो फाइनेंशियल मार्केट है उसमें जो कुछ जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस मौजूद हैं वो आपस में एक दूसरे को जो ऋण देते हैं वो इस व्यवस्था के तहत दिया जाता है। कॉल मनी कहते हैं आप उसे, या फिर शॉर्ट शॉर्ट टर्म मनी कहते हैं। तो ये जो पैसा है बेसिकली बहुत शॉर्ट टर्म के लिए दिया जाता है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो एक दिन के लिए दिया जा सकता है, एक से चौदह दिन के लिए बेसिकली ये दिया जाता है। इसके अलावा बैंक जो लोन देता है उसको बैंक की संपत्ति में शामिल किया जाता है, बैंक जो एडवांस देता है उसको बैंक की संपत्ति में शामिल किया जाता है। तो ये बैंक की संपत्ति हुई। अब बैंक का उधार अगर देखें तो जमा और उधार एक वाणिज्यिक बैंक की देनदारी के उदाहरण है, यानी कि बैंक के पास जो डिपॉजिट डिपॉजिट मौजूद है वो क्या हुआ, वो बैंक की लायबिलिटी हुई। लायबिलिटी क्यों हुई? अब आप सोचेंगे कि वो पैसा तो बैंक के पास ही आया है, तो आखिर वो लायबिलिटी किस तरह से हुआ? तो वो लायबिलिटी इस तरह से हुआ कि वैसे तो वो पैसा बैंक के पास आया है, लेकिन बैंक को वो पैसा लौटाना भी पड़ेगा। तो इस वजह से आपका जो जमा है, जो डिपॉजिट है, उसको बैंक की लायबिलिटी माना जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल है, आपसे पूछा गया है कि भारत में सार्वजनिक बैंक की बैंकिंग के प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है, भारत सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में पूंजी निवेश पिछले दशक में लगातार बढ़ा है। हमारा दूसरा कथन है, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को व्यवस्थित करने के लिए सहयोगी बैंकों का मूल भारतीय स्टेट बैंक में विलय प्रभावित प्रभावित हुआ है।
तो हमारे, हमें बताना है कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है या फिर है। हमारे विकल्प हैं ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन बी, यानी कि यहाँ पर भी केवल दूसरा कथन सही है, तीसरा जो पहला कथन है वो यहाँ पर गलत है। चलिए इसके बारे में विस्तार से अगर आप बात करें तो भारत में अगर आपने देखा होगा पिछले कुछ समय में जो सरकार की फाइनेंशियल टेंडेंसी रही है वो ये रही है कि सरकार बैंकों द्वारा जो एनपीएस किए गए हैं, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं बैंकों के, उनसे बैंकों को जो घाटा हुआ है उस घाटे में बैंकों को मदद करने के लिए सरकार ने जो सरकार के स्वामित्व वाले बैंक है उसमें बहुत ज्यादा पैसा लगाया है। लेकिन अगर आप डेटा को देखेंगे तो डेटा ये बताता है कि ये जो सरकार की ओर से पैसा निवेश किया गया है उस निवेश का कोई खास पैटर्न नहीं रहा है, बल्कि कई सालों में निवेश सरकार की ओर से जो रहा है वो बढ़ा है, वहीं दूसरे सालों में जो निवेश है वो कम हुआ है। तो आप ये नहीं कह सकते कि लगातार सरकार का निवेश बढ़ रहा है, क्योंकि कुछ कुछ सालों में ये कम हुआ है, कुछ सालों में बढ़ा है। तो इस तरह से पहला कथन जो है वो आपका गलत हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको याद हो तो फरवरी 2017 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय महिला बैंक के साथ पांच सहयोगी बैंकों के भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई में विलय को अपनी मंजूरी प्रदान की थी और बाद में इसका विलय भी हो गया था। तो इस वजह से आपका कथन दो जो है वो सही है और आपका विकल्प भी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अपने अगले सवाल पे। तो हमारा अगला सवाल जो है वो आपका एनपीसीआई को लेकर के है। सवाल में हमें इन कथनों पर विचार करना है। हमारा पहला कथन है National Payment Corporation of India यानी कि एनपीसीआई देश में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने में मदद करता है। हमारा दूसरा कथन है कि एनपीसीआई ने एक कार्ड भुगतान योजना रूपे को लॉन्च किया है। अब हमें बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा से कथन सही है या फिर है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि दोनों ही कथन यहाँ पर सही हो जाते हैं। चलिए एक एक करके दोनों पे बात करते हैं। सबसे पहले हमें एनपीसीआई को समझना होगा, National Payment Corporation of India यानी कि भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम पर बात करनी होगी। ये क्या है? ये बेसिकली भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणालियों के संचालन के लिए एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर काम करता है, जिसे बेसिकली भारत में भुगतान और निपटान के प्रावधानों को सुनिश्चित करने के लिए आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और आईबीए यानी कि भारतीय बैंक संघ, इंडियन बैंक एसोसिएशन की ओर से गठित किया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर, एनपीसीआई का गठन किसने किया है? आरबीआई यानी कि Reserve Bank of India and Indian Bank Association, इन दोनों की ओर से मिलकर के इसका गठन किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका प्राथमिक उद्देश्य है कि देश भर में आम आदमी को लाभ पहुंचाने के लिए एक किफायती भुगतान प्रणाली तंत्र की सुविधा प्रदान की जा सके, जिससे भारत में वित्तीय समावेशन भी बढ़ सके। वित्तीय समावेशन का क्या मतलब है? फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब यह है कि भारत में जितने भी लोग मौजूद हैं वो भारत की बैंकिंग प्रणाली से जुड़े रहें, वो भारत की बैंकिंग प्रणाली में हिस्सा ले सकें। तो इस तरह से आपका कथन एक जो है सही हो जाता है। इसके अलावा एनपीसीआई की ओर से बहुत सारे प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जो है, प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च किए गए हैं, जैसे कि I है, इसका फुल फॉर्म है आपका तत्कालीन भुगतान सेवा। इसके अलावा नेशनल फाइनेंशियल स्विच है, चेक ट्रैक्शन सिस्टम है, यूपीआई है जिसको भारत में बहुत व्यापक लेवल पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा भारत बिल पेमेंट सिस्टम है, रुपे कार्ड है, जिस जैसे तो रुपे कार्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि कथन दो जो है यहाँ पर सही हो जाता है। इसके अलावा नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड है, राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह सिस्टम है। तो इस तरह से आपका विकल्प सी जो है वो सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले सवाल पे। तो हमारा अगला सवाल है आपको सी आर आर यानी नगद कैश, जो नगद आरक्षित अनुपात है उसके संबंध में इन कथनों पर विचार करना है। हमारा पहला कथन है कि बैंक जमा का प्रतिशत जिसे प्रत्येक बैंक को रिजर्व या फिर शेष के रूप में आरबीआई के पास रखना होता है। दूसरा कथन है कि आरबीआई के पास सीआरआर जितना अधिक होगा बैंकिंग प्रणाली में तरलता उतनी ही कम होगी। तो उपयुक्त में से कौन से कथन सही है या फिर हैं, तो हमें बताना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी केवल दो सही है, ऑप्शन सी एक और दो दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो सही है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन सी, यानी कि दोनों ही कथन यहाँ पर सही हो जाते हैं। दोनों कथनों के बारे में एक एक करके अगर आप बात करें तो इसमें पहला शब्द आता है सीआरआर यानी कि कैश रिजर्व रेशो। तो कैश रिजर्व रेशो बेसिकली आपका रिजर्व जो औसत दैनिक शेष यानी कि जो पैसे आपका जो कमर्शियल बैंक है, जो आपके वाणिज्यिक बैंक हैं, उनको अपनी शुद्ध मांग और समय देनदारियों के इतने प्रतिशत के रूप में रिजर्व बैंक के पास बनाए रखना होता है। यानी कि वो अमाउंट जो कि कमर्शियल बैंकों को रिजर्व बैंक के पास बनाए रखना होता है, उस अमाउंट को आप कह सकते हैं, या फिर वो जो आपका अमाउंट है या फिर आपका जो पूरा डिपॉजिट है उसको आप कह सकते हैं सीआरआर कैश रिजर्व रेशो। तो आरक्षित अनुपात जो है वो समय समय पर बदलता रहता है और मौद्रिक नीति द्वारा, और इसके जो निर्णय है वो आपका मौद्रिक नीति समिति द्वारा लिया जाता है। अब सिंपल सा स्टेटमेंट यही है कि आरबीआई के पास सीआरआर जितना ज्यादा होगा बैंकिंग प्रणाली में तरलता उतनी ही कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि बैंकों को अब जो है अगर मान लीजिए कोई कमर्शियल बैंक है और उसको आरबीआई के पास ज्यादा पैसे रखने पड़ेंगे तो वो बाजार में उधार ही नहीं दे पाएगा। जब वो उधार नहीं दे पाएगा तो बाजार में तरलता ही नहीं आएगी। तो इस वजह से आपका कथन दो जो है सही है। तो कथन एक भी सही है और कथन दो भी सही है। तो इस वजह से आपका विकल्प तीन यहाँ विकल्प सी जो है वो सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं हमारी अगली खबर पे। तो हमारी जो अगली खबर है उसमें आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा से नियर मनी का उदाहरण है। हमारे जो कथन है उसमें पहला है राजकोषीय व्यय पत्र, दूसरा है क्रेडिट कार्ड, तीसरा है बचत खाते और लघु सावधिक जमा, चौथा है खुदरा मुद्रा बाजार म्यूचुअल फंड। तो हमें नीचे दिए गए कोड के आधार पर सही उत्तर का चुनाव करना है। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी केवल एक, दो और तीन, या फिर ऑप्शन डी एक, तीन और चार। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन डी, यानी कि यहाँ पर पहला, तीसरा और चौथा सही जवाब हो जाते हैं। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट शब्द आता है वो है नियर मनी। नियर मनी क्या होता है? नियर मनी बेसिकली इस शब्द का उपयोग उन गैर नगद संपत्तियों के लिए किया जाता है। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इसमें आप कैश को शामिल नहीं करते हैं नियर मनी को। तो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, इसमें आप कैश को शामिल नहीं करते हैं, नॉन कैश संपत्तियों को शामिल करते हैं जो बहुत ज़्यादा तरल होती हैं, बहुत ज़्यादा लिक्विड होती हैं, जिन्हें आसानी से नकदी में परिवर्तित किया जा सकता है। तो इसको आप नियर मनी भी कहते हैं, इसको आप जो है नगद समकक्ष या फिर अर्ध मुद्रा भी कहा जा सकता है। इसके अलावा ये जो संपत्तियां हैं, तरलता स्तर जो है बेसिकली बहुत ज़्यादा होता है इनमें। इसके अलावा इनके उदाहरण की अगर आप बात करें तो इसमें आप बचत खाते को शामिल कर सकते हैं, लघु सावधिक जमा को शामिल कर सकते हैं, जमा प्रमाण पत्र को शामिल कर सकते हैं, विदेशी मुद्राओं को शामिल कर सकते हैं, खुदरा मुद्रा बाजार म्यूचुअल फंड को, इसके अलावा मुद्रा बाजार खाते को, विपणन योग्य प्रतिभूतियों को, ट्रेजरी बिल को शामिल कर सकते हैं। तो इसे आप कहेंगे आपका कथन एक, आपका जो ऑप्शन एक तीन चार है वो सही है और विकल्प डी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल बैंकिंग लोकपाल को लेकर के है, जिसके संदर्भ में हमें नीचे दिए गए कथनों में से बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है। हमारे विकल्प हैं ऑप्शन ए बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा की जाती है, ऑप्शन बी बैंकिंग लोकपाल भारत में खाते रखने वाले अनिवासी भारतीयों की शिकायतों पर विचार कर सकता है, ऑप्शन सी बैंकिंग लोकपाल द्वारा पारित आदेश अनंतिम और संबंधित पक्षों पर बाध्यकारी हैं, ऑप्शन डी बैंकिंग लोकपाल द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवा किसी भी शुल्क से मुक्त होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि इसका जो आदेश होता है वो अनंतिम नहीं होता है या और वो सभी पक्ष सभी पक्षों पर बाध्यकारी नहीं होता है। तो एक बार इसके बारे में अगर आप देखें तो बैंकिंग लोकपाल योजना जो है वो बेसिकली बैंकों द्वारा प्रदान की जाने वाली कुछ सेवाओं के संबंध में अगर शिकायत होती है तो उसको उसके लिए बैंकों के जो बैंकों के जो ग्राहक हैं उनको एक त्वरित और बहुत ज़्यादा किफ़ायती मंच प्रदान करती है। इसे 2006 में लॉन्च किया गया था और 2017 में इसमें संशोधन किया गया था। और भारत के जो सभी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स हैं, जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं, जो अनुसूचित प्राथमिक सहकारी बैंक हैं, वो इस योजना के हिस्से में आते हैं। इसके अलावा अगर बैंकिंग लोकपाल की बात करें तो इसकी नियुक्ति भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अपने मुख्य महाप्रबंधक या फिर महाप्रबंधक स्तर के किसी अधिकारी के द्वारा की जाती, किसी अधिकारी की की जाती है और उनका जो कार्यकाल है वो एक समय में तीन वर्ष से ज़्यादा नहीं हो सकता। इसके अलावा बैंकिंग लोकपाल के जो अनंतिम आदेशों से जो बैंकिंग लोकपाल के आदेश होते हैं वो बेसिकली अगर कोई व्यक्ति उन आदेशों से असंतुष्ट है तो वो किसी अपीलीय प्राधिकरण से संपर्क कर सकता है। अपीलीय प्राधिकरण कौन है? तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर को बेसिकली इसके अपीलीय प्राधिकरण के तौर पर नामित किया जाता है। इसके अलावा बैंकिंग लोकपाल भारत में खाते रखने वाले अनिवासी भारतीयों की विदेशों से प्रेषण, जमा और अन्य बैंक संबंधी मामलों के संबंध में शिकायतों पर विचार कर सकता है और बैंकिंग लोकपाल द्वारा प्रदान की जाने वाली किसी भी सेवा पर शुल्क जो है नहीं लगता है, शुल्क मुक्त होती है। तो इस तरह से ऑप्शन सी जो है वो आपका सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अपने अगले सवाल पे। तो हमारा अगला सवाल है, भारत में सभी राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंकों में बचत खातों पर ब्याज दर किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केंद्रीय वित्त मंत्रालय, ऑप्शन बी केंद्रीय वित्त आयोग, ऑप्शन सी भारतीय बैंक संघ या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी कि उपरोक्त में से कोई भी सही जवाब नहीं है। तो सही जवाब क्या है? तो अगर आप भारत में जाएंगे 2011 से पहले, तो 2011 से पहले भारत में आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक भारत के सभी राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंकों की जो बैंकों में जो ब्याज, जो बचत खाते हैं उन पर ब्याज दर का निर्धारण किया जाता था, लेकिन 2011 में इन जो ब्याज दरें हैं इनको नियंत्रण से मुक्त कर दिया गया और अब जो है बेसिकली आपके जो बैंक हैं वो बैंक ये डिसाइड करने के लिए स्वतंत्र होते हैं कि वो अपने बचत खातों पर कितनी ज्यादा राशि देना चाहते हैं, कितना ज्यादा इंटरेस्ट देना चाहते हैं। 2011 से पहले अगर आप देखें तो चेंज करने से पहले सभी बैंक जो है अपने बचत खातों पर चार प्रतिशत की वार्षिक दर की दर से जो है ब्याज प्रदान किया करते थे। तो इस तरह से आपका ऑप्शन डी सही हो जाता है। भारत में बैंक जो है खुद डिसाइड करते हैं कि वो कितना आ, कितना ब्याज देना चाहते हैं। हमारा अगला सवाल है कि भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है बैंकों का राष्ट्रीयकरण, दूसरा कथन है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का गठन और तीसरा कथन है बैंक शाखाओं द्वारा गांवों को गोद लेना। उपरोक्त में से किसे भारत में वित्तीय समावेशन प्राप्त करने के लिए उठाए गए कदम के तौर पर देखा जा सकता है? हमारे विकल्प हैं ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल तीन या फिर ऑप्शन डी एक, दो और तीन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी कि तीनों ही जो विकल्प हैं ये आपका भारत में फाइनेंशियल इंक्लूजन के तौर पर देखे जा सकते हैं। तो अगर आप बात करें सबसे पहले वित्तीय समावेशन क्या होता है, वित्तीय समावेशन का मतलब यह है कि बेसिकली आपके समाज के जो कमजोर वर्ग हैं, जो जो जिनकी फाइनेंशियल अभी फाइनेंशियल सिस्टम तक पहुंच प्राप्त नहीं है, उनको भी बेसिकली जब आप बैंकों से जोड़ने की कोशिश करते हैं, फाइनेंशियल प्रणाली से जोड़ने की कोशिश करते हैं, तो इस पूरे प्रोसेस को कहा जाता है आपका फाइनेंशियल इंक्लूजन। और बैंकों के राष्ट्रीयकरण से शाखाओं के विस्तार में मदद मिलती है और इससे बड़ी संख्या में लोगों तक पहुंच बढ़ती है। तो इसे आप जो है फाइनेंशियल इंक्लूजन के एक एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं। तो कथन एक आपका यहाँ पर सही हो जाता है। इसके अलावा बेसिकली आपका कथन दो भी सही है, क्योंकि अगर आप जो है ज्यादा कथन दो क्या था, आप कथन दो को देखिए तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का अगर गठन होता है तो ग्रामीण लेवल पर अगर बैंकों का गठन होता है तो इसकी वजह से जाहिर तौर पर जो आपके ग्रामीण स्तर पर कमजोर वर्ग हैं उनको बैंकिंग की ज्यादा सुविधाएं प्राप्त हो सकेंगी। तो दूसरा कथन भी सही है और तीसरा कथन भी सही है। तीसरे कथन में अगर आप देखें क्या कहा गया था, यहाँ कहा गया है बैंकिंग शाखाओं द्वारा गांव को गोद लेना। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस की शुरुआत दरअसल 1960 के दशक में हुई थी, जहां पर जो बैंक थे वो एक वो बैंकों की जो शाखाएं थी वो बैंकों को गोद सॉरी गांव को गोद ले रही थी। तो इस वजह से गांव में बेसिकली आपका फाइनेंस को लेकर के, बैंकों को लेकर के, इन्वेस्टमेंट को लेकर के जागरूकता ज्यादा बढ़ती है और आपका कथन तीन यहाँ पर सही हो जाता है। तो विकल्प डी यहाँ पर जो है बिल्कुल सही जवाब है और आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। और इसी के साथ हमारी वीडियो भी समाप्त होती है और मुझे उम्मीद है कि वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा की है वो आपको समझ में आए होंगे और अगर समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और उन्हें भी बताइएगा किस तरह का एक प्रोग्राम है जहां पर आपका जो करंट अफेयर का सेगमेंट है उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा की जाती है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।